Welcome back to stock market hill. TV today network limited के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आ गए हैं, तो चलिए देखते हैं रिजल्ट कैसे हैं। प्लस यहाँ पे डिविडेंड के बारे में भी कंपनी ने अनाउंसमेंट की है, तो वो भी हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि ऑलमोस्ट जो रिजल्ट है वो कितने बजे आए हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, तीन तारीख की यहाँ पे अनाउंसमेंट है, दो बजे के आसपास कंपनी ने जो है रिजल्ट अनाउंस किए हैं। तो चलिए देख लेते हैं रिजल्ट आए कैसे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे कंपनी के डिविडेंड के बारे में। तो याद रखिए यहाँ पे कंपनी जो है sixty seven rupees per share dividend announce करने वाली, बहुत ज़्यादा यहाँ पे मतलब खुद समझिए दो सौ छियासी रुपये का करंट प्राइस चल रहा है, स्टॉक इतने पे चल रहा है और सिक्सटी सेवन रुपीज़ पर शेयर आपको डिविडेंड मिलने वाला है। तो डिविडेंड बहुत अच्छा मिल रहा है और ऑलमोस्ट अगर इसको कैलकुलेट किया गया तो तेरह सौ चालीस परसेंट फेस वैल्यू का ये लोग दे रहे हैं। अगर आप पाँच रुपये का तेरह सौ चालीस परसेंट निकालेंगे तो सिक्सटी सेवन के आसपास बनेगा। अब खुद सोचिए इसका अगर आप दस गुना करेंगे तो बन जाएगा पचास, उसके बाद अगर तीन सौ चालीस का अगर निकालेंगे पॉइंट में तो आएगा सिक्सटी सेवन के आसपास। तो बहुत अच्छा मेरे हिसाब से कंपनी जो है डिविडेंड दे रही है। लेकिन याद रखिएगा इसकी कंडीशन क्या है कि तेरह फरवरी के पहले आपको स्टॉक को बाय करना पड़ेगा, क्योंकि ये रिकॉर्ड डेट है तेरह फरवरी। ओके, डिविडेंड के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया आई थिंक. तो अब चलिए देख लेते हैं यहाँ पे कि नतीजे आए कैसे। तो सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे स्टैंड लोन बेसिस पे परफॉर्मेंस। यहाँ पे जो डेटा शो होगा वो करोड़ में होगा, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो रुपीज इन करोड़। ठीक है, हम देखेंगे स्टैंड लोन। तो इनकम देखेंगे 244 करोड़ की इनकम है, पिछले क्वार्टर में 223 करोड़ की थी, एक साल पहले दो करोड़ की थी। तो यहाँ पे जो इनकम है बढ़ी है क्वार्टर क्वार्टर, साल दर साल कम हुई है, क्योंकि अभी हम स्टैंड लोन बेसिस के रिजल्ट देख रहे हैं। तो यहाँ पे जस्ट हम कंपैरिजन करने वाले हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो होती है स्टैंड लोन की नहीं होती है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है कंसोलिडेटेड की। तो चलिए एक्सपेंस देख लेते हैं कंपेयर करके। तो एक्सपेंस अगर आप कंपेयर करेंगे तो क्वार्टर क्वार्टर ज़्यादा है, साल दर साल भी ज़्यादा है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखेंगे हम अगर, तो यहाँ पे जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वो भी ज़्यादा देखने को मिला है क्वार्टर क्वार्टर, लेकिन साल दर साल कम देखने को मिल रहा है। अब हम चेक करते हैं नेट प्रॉफिट कितना आ रहा है। तो नेट प्रॉफिट देखेंगे तो क्वार्टर क्वार्टर ज़्यादा आ रहा है, लेकिन साल दर साल कम आ रहा है। तो स्टैंड लोन में जो हमें यहाँ पे प्रतिक्रिया देखने को मिली है, जिस तरह से डेटा देखने को मिल रहा है, कह सकते हैं न्यूट्रल है, बहुत अच्छा है ना कह सकते हैं, ना बहुत ज़्यादा खराब कह, कह सकते हैं। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट हम लोग देखेंगे कंसोलिडेटेड बेसिस के रिजल्ट। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिख रहा है डेटा जो होगा करोड़ में शो होगा और यहाँ पे कंसोलिडेटेड लिखा हुआ है। अब देख लेते हैं यहाँ पे इनकम कितनी आई है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे दो सौ दो सौ चौवालीस करोड़ की इनकम इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में 223 करोड़ की इनकम थी, एक साल पहले दो सौ छियासठ करोड़ की इनकम थी। तो यहाँ पे जो इनकम है बढ़ी है क्वार्टर क्वार्टर, साल दर साल, लेकिन घटी है। देखेंगे एक्सपेंस तो 206 करोड़ का आपकी बार एक्सपेंस कंपनी ने खर्च किया है, पिछले क्वार्टर में एक सौ छियानवे करोड़ का खर्च किया था, एक साल पहले एक सौ चौरासी करोड़ का एक्सपेंस खर्च किया था। तो यहाँ पे जो एक्सपेंस है कंपनी का वो यहाँ पे हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, क्वार्टर क्वार्टर भी, साल दर साल भी। अब हम देख लेते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो यहाँ पे अड़तीस करोड़ का प्रॉफिट आ रहा है, पिछले क्वार्टर में छब्बीस करोड़ का प्रॉफिट था, एक साल पहले बयासी करोड़ का प्रॉफिट था। तो यहाँ पे जो प्रॉफिट है वो राइज हुआ है क्वार्टर क्वार्टर, लेकिन साल दर साल हमें घटते हुए देखने को मिल रहा है। अब हम देख लेते हैं आफ्टर टैक्स कितना प्रॉफिट आ रहा है। तो नेट प्रॉफिट अगर आप देखेंगे सत्ताईस करोड़ का देखने को मिल रहा है, पिछले क्वार्टर में उन्नीस करोड़ के आसपास था, एक साल पहले इकसठ करोड़ का था। तो यहाँ पे जो प्रॉफिट है बढ़ा है क्वार्टर क्वार्टर, लेकिन साल दर साल आपको प्रॉफिट घटते हुए देखने को मिल रहा है।
एंड फाइनल अगर आप यहाँ पे अर्निंग पर शेयर देखेंगे तो अर्निंग पर शेयर यहाँ पे चार रुपये तिरसठ पैसे के आसपास है इस क्वार्टर में। पिछले क्वार्टर में कितना था? तीन रुपये इकतीस पैसे। एक साल पहले कितना था? दस रुपये इकतीस पैसे। तो अर्निंग पर शेयर से भी आप यहाँ पे अंदाजा लगा सकते हैं, क्योंकि अर्निंग पर शेयर भी क्वार्टर क्वार्टर बढ़ा है, लेकिन साल दर साल यहाँ पे घटा है। तो अकॉर्डिंग टू मी जिस तरह से नतीजे आ रहे हैं, ना बहुत ज़्यादा अच्छा है ना बहुत ज़्यादा खराब है। क्यों? क्योंकि देखिए क्वार्टर क्वार्टर अच्छे हैं, लेकिन साल दर साल देखेंगे तो उतने अच्छे नहीं है। इसका जो एवरेज परफॉर्मेंस है वो हमें अभी देखने को मिल रहा है, बहुत ज़्यादा मुझे अच्छे नतीजे नहीं लगे। लेकिन अगर आप स्टॉक को देखेंगे तो बहुत अच्छी रैली आई है, ये देखिए बहुत अच्छी रैली आई है। और कितने बजे आई है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, हर चीज़ आपको समझ में आएगी। देखिए दो बजे के आसपास अच्छी रैली आई है। अब ये रैली क्यों आई है, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ। आप कहेंगे नतीजे तो अच्छे रहेंगे लेकिन रैली क्यों आ गई? वो इसलिए क्योंकि कंपनी आपको पता है सिक्सटी सेवन रुपीज़ का डिविडेंड देने वाली है पर शेयर, तो डिविडेंड की होल्ड में यहाँ पे बाइंग हो रही है। सिंपल सी बात है, डिविडेंड के कारण ही यहाँ पे इतनी अच्छी रैली आ गई। अब खुद सोचिए यहाँ से स्टॉक मुझे लग रहा है कि जिस तरह से डिविडेंड के बारे डिविडेंड की बात यहाँ पे चल रही है, मेरे हिसाब से स्टॉक 340 के आसपास जाना चाहिए। तो जितना लोग यहाँ पे डिविडेंड के बारे में सोच रहे हैं उतना उससे ज़्यादा वो लोग शेयर प्राइस राइज हो, हो करके कमा सकते हैं। शेयर प्राइस यहाँ पे राइज होगा और वो लोग आराम से यहाँ से पैसे बना सकते हैं। क्योंकि खुद सोचिए आप अगर यहाँ पे बाय करते हैं, दो सौ पचासी बाय करते हैं और तीन सौ चालीस के आसपास स्टॉक चला जाता है, तो आपको सिक्सटी सेवन से ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट हो जाएगा। अगर हम यहाँ पे कैलकुलेट करें तीन सौ चालीस और अब मान लीजिए आप बाय करते हैं टू एट्टी फाइव पे, तो ऑलमोस्ट कितना यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है, यहाँ पे हो जाएगा थ्री, और अगर आप तेरह में से आठ घटाएंगे तो हो जाएगा पचपन, और यहाँ पे हो जाएगा जीरो, पचपन रुपये हो रहा है। लेकिन अगर मान लीजिए आप तीन सौ साठ टारगेट सेट करते हैं तो ज़रूर आपको सिक्सटी सेवन के ऊपर यहाँ पे प्रॉफिट हो जाएगा। तो कुल मिला के कहने का मतलब क्या है कि आज के दिन जो इसमें रैली आई है वो क्यों आई है, क्योंकि डिविडेंड के बारे में कंपनी ने यहाँ पे बात कही है। और मेरे हिसाब से अगर आप चाहें छोटी क्वांटिटी बाय कर सकते हैं, लेकिन ये मत करिएगा कि तेरह तारीख के बाद ही हम इसको इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में रखे रहें। अगर आपको अच्छा अच्छा खासा इससे पैसा मिल रहा है, मान लीजिए आपने यहाँ बाय किया और स्टॉक तीन सौ साठ तक चला गया, तो वो मत सोचिए कि डिविडेंड भी और ले लेते हैं, क्योंकि डिविडेंड लेने जाएंगे तो उस टाइम स्टॉक बहुत तेजी से सर्किट भी लोअर लगा सकता है। तो मैं ये कहूँगा कि डिविडेंड के अगर डिविडेंड के चक्कर में यहाँ स्टॉक भाग रहा है तो डिविडेंड ना कैप्चर करिए, बल्कि मोमेंटम को कैप्चर कर लीजिए। ये I hope आपको समझ में आ गया होगा।